है। तो यहाँ पर आपको जो मार्केट चल रही है उसके हिसाब से देखना है यहाँ पर कौन सी स्ट्रेटजी काम कर सकती है। हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए आज के इस वीडियो में हम एस एन आर विक्स पर ट्रेड करने वाले हैं कि किस तरीके से हम यहाँ पे अपॉर्चुनिटी फाइंड करके एक अच्छा ट्रेड ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले मार्केट का मूवमेंट फाइंड करना है एंड मूवमेंट देखना है किस डायरेक्शन में जा रहा है, डाउनवर्ड की साइड है या फिर ज़्यादा अपवर्ड की साइड है। अब यहाँ पर देखिए जो मार्केट चल रही है उसके पीछे की साइड की जो कैंडल है उसकी विक काफ़ी छोटी है, यानी कि प्रेशर है वो दिख रहा है, नीचे की साइड ज़्यादा है। तो यहाँ पर हम एक डाउनवर्ड के लिए ट्रेड प्लेस कर सकते हैं जो कि मैंने यहाँ पर कर दी है। तो यहाँ पर आपको जो मार्केट चल रही है उसके हिसाब से देखना है यहाँ पर कौन सी स्ट्रेटजी काम कर सकती है। अगर यहाँ पर विक वाली चीज़ मुझे समझ में नहीं आती कि यहाँ पर विक को मैं कैसे एनालाइज करूँ, तो मैं यहाँ पर सपोर्ट रेजिस्टेंस लगाने की कोशिश करती, जिसके लिए मैं यहाँ पर एक अच्छा मूवमेंट फाइंड करती, उसके बाद वहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइन लेकर सपोर्ट रेजिस्टेंस लगाती। तो इस वीडियो में मैं आपको समझाने वाली हूँ कि आपको किस तरीके से पता लगाना है कि मार्केट कैसी चल रही है एंड यहाँ पर हमारी कौन सी स्ट्रेटजी वर्क कर सकती है। सो, यहाँ पर ये ट्रेड हमारी विन होगी यहाँ पर डेफिनेटली, और हो भी रही है। तो थोड़ा सा हम यहाँ वेट करेंगे इस ट्रेड को विन होने तक का। एंड ये किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक पर नहीं है वीडियो की, इसमें मैं डेडिकेटेड विक्स बताऊंगी या एस एन आर बताऊंगी, मिक्सअप है। मतलब ऑल ओवर ये है कि यहाँ पर स्ट्रेटजी फाइंड करना है कि हम किस तरीके से स्ट्रेटजी ढूंढ सकते हैं। ये ट्रेड हमारे यहाँ पर विन हो चुकी है। अब हम दोबारा से दूसरी ट्रेड लेने की कोशिश करेंगे, उसके लिए हमें एक अच्छी अपॉर्चुनिटी फाइंड करनी होगी एंड कह सकते हैं वहाँ पर हमारी कौन सी स्ट्रेटजी काम करेगी उसको हमें ढूंढना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हमें कोई भी अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है तो हम सीधा अपना सपोर्ट रेजिस्टेंस का लेवल लगाएंगे, उसके हिसाब से ट्रेड करेंगे। क्योंकि अगर कभी भी कोई भी स्ट्रेटजी काम करे या ना करे या फाइंड हो ना हो या विक्स का आपको पता चल रहा है नहीं चल रहा है, तो आप सिंपल वे में सपोर्ट रेजिस्टेंस लगा के वहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। एंड आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस लगाने से पहले एक अच्छा मूवमेंट फाइंड करना है, उसके बाद ही जो आपकी प्रोबेबिलिटी है, चांसेस हैं ज़्यादा कि आपकी ट्रेड है वो विन होगी। और इसी के साथ मैं आपको बता दूं, अगर आप सपोर्ट रेजिस्टेंस लगा रहे हो तो ध्यान रहे कि कोई भी बड़ी कैंडल बन रही हो जहां से आप लेवल लगाने की कोशिश कर रहे हो, तो वो एक ज़्यादा वॉल्यूम होता है बड़ी कैंडल में, चाहे वो सेलर्स का हो या फिर बायर्स का हो। तो यहाँ थोड़ा चार्ट चेंज करके देखेंगे क्योंकि इस चार्ट में कुछ खास नहीं दिख रहा था हमको। तो यहाँ पर हम एक लेवल लगाएंगे हॉरिजॉन्टल लाइन लेकर एंड यहाँ पर मार्केट चल रही है उसके आस पास में हमको एक अच्छा मूवमेंट देखना है। तो यहाँ पर मार्केट चल रही है, इस वजह से मैंने यहाँ का मूवमेंट देखा है। यहाँ पर काफ़ी अच्छे तरीके से मार्केट ऊपर गई है। यहाँ पर मैंने एक अपवर्ड के लिए ट्रेड प्लेस कर दी है क्योंकि यहाँ पर काफ़ी अच्छा बायर्स का प्रेशर दिख रहा है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो जो मैंने यहाँ लेवल लगाए हैं उसके हिसाब से। एंड यहाँ से मार्केट कितना ज़्यादा ऊपर गई है एंड यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बड़ी कैंडल बनी है जो कि ग्रीन कैंडल यहाँ पर शो हो रही है। तो इस लेवल पर मार्केट चल रही है तो यहाँ बायर्स का काफ़ी ज़्यादा प्रेशर है। एंड ब्रेकआउट कैंडल के बारे में भी आपको यही बताया था मैंने कि ब्रेकआउट कैंडल की क्या स्ट्रेटजी है। आपको कोई भी बड़ी कैंडल फाइंड करनी है, चाहे वो रेड कैंडल हो चाहे वो ग्रीन कैंडल हो। अब बड़ी कैंडल से ये पता लगता है कि उसमें ज़्यादा वॉल्यूम होता है, कि मतलब एकदम से ही बायर्स का या फिर सेलर्स का ब्रेकआउट होता हुआ नजर आता है, तो वो चीज़ें जेन्युइन होती हैं एंड चांसेस होते हैं कि हमारी जो प्रोबेबिलिटी है वो जो ट्रेड की विन हो।
तो ये यहाँ पर एक ब्रेकआउट वाली कैंडल भी यहाँ पर वर्क कर सकती है, लेकिन यहाँ पर मैंने सपोर्ट के हिसाब से यहाँ पर ट्रेड प्लेस की है। और अगर आपने ब्रेकआउट वाली वीडियो नहीं देखी है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप जाकर देख सकते हैं उसको, काफ़ी कुछ सीखने को आपको नया कुछ सीखने को मिलेगा। एंड जो भी मैं स्ट्रैटेजी बताती हूँ ये आपको कहीं भी नहीं मिलने वाली है, ये मेरी खुद की स्ट्रैटेजी है जो मैंने ट्रेड कर कर के बनाई है, जो मुझे ठीक लगती है वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। एंड ट्रेड करने में मुझे जो ज़्यादा चीज़ें ईजी लगती हैं कि इस तरीके से जो है ठीक रहता है, वही चीज़ मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो ये ट्रेड भी हमारे यहाँ पर विन हो चुकी है। सो अब दूसरी ट्रेड के लिए हम देखेंगे कि कौन सी स्ट्रेटजी हमारे यहाँ वर्क कर सकती है। तो थोड़ा सा हम यहाँ पर अपना माइंड लगाना पड़ेगा हमको। एंड अगर कोई भी चीज़ हमको यहाँ पर जैसे कि सपोर्ट रेजिस्टेंस में समझ नहीं आता है तो आप विक्स पर देख सकते हैं। विक्स के बारे में मैंने आपको कई बार बताया हुआ है कि प्रेशर डाउनवर्ड की साइड ज़्यादा है, वो विक्स हमको इंडिकेट कर देती है। बस आपको सही से देखना आना चाहिए कि एक्चुअल वे में हम विक को किस तरीके से पहचानते हैं। तो मैं अगर यहाँ पर दिखेगी तो मैं आपको ज़रूर बताऊँगी। सो, यहाँ पर देखिए मार्केट है वो थोड़ा सा नीचे आने की कोशिश कर रही है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग है यहाँ से मार्केट को ऊपर ही जाना चाहिए क्योंकि यहाँ पर एक ब्रेकआउट कैंडल ये दिख रही है एंड बीच से डिवाइड भी हो रही है। तो इस कैंडल की क्लोजिंग के बाद हम यहाँ पर ट्रेड प्लेस करेंगे। थोड़ा सा हमें यहाँ पर वेट करना होगा। और विक के हिसाब से देखें तो इसके पीछे जो एक ग्रीन कैंडल बनी है इसके ऊपर की साइड की विक छोटी है, तो यहाँ से मार्केट अपवर्ड जानी चाहिए। अगर सेलर्स का प्रेशर होता तो यहाँ पर लंबी विक बननी चाहिए थी ना, जो कि नहीं बनी है, तो यहाँ पर बायर्स का प्रेशर ज़रूर है। तो हम यहाँ पर एक अपवर्ड के लिए ट्रेड प्लेस करेंगे, जो कि मैंने यहाँ पर प्लेस कर दी है। तो इस तरीके से आप विक्स के हिसाब से भी देख सकते हैं। एंड मैं तो ये कहूँगी सबसे पहले आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस लगाना है। अगर सपोर्ट रेजिस्टेंस आपका ठीक तरीके से वर्क नहीं कर रहा है तब आप दूसरी स्ट्रेटजी वहाँ पर लगाएं, जैसे विक्स हो गया या फिर ब्रेकआउट कैंडल अगर आसपास में दिख रही है तो आप उस चीज़ को यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक ऐसा हो जाता है कि डबल कन्फर्मेशन, ट्रिपल कन्फर्मेशन वाली चीज़ हो जाती है, तो वहाँ पर चांसेस है 99% जो आपकी ट्रेड है वो वहाँ पर विन ही होगी। और ये ट्रेड हमारे यहाँ पर विन होगी, डेफिनेटली विन होनी चाहिए, क्योंकि अगर हम सपोर्ट के हिसाब से देखते हैं तो मार्केट ऊपर जानी चाहिए। अगर हम वॉल्यूम के हिसाब से देखते हैं कि जो बड़ी कैंडल में ज़्यादा वॉल्यूम होता है उसके हिसाब से ही मार्केट ऊपर जानी चाहिए। एंड विक्स के अकॉर्डिंग भी यहाँ पर मार्केट को अपवर्ड की साइड जाना चाहिए, जो कि हमारे ये ट्रेड यहाँ पर विन हो चुकी है। अब हम नेक्स्ट ट्रेड के लिए देखेंगे कौन सी स्ट्रेटजी हम वर्क करेगी। सो, थोड़ा सा हम पेशेंस रखेंगे एंड वेट कर सकते हैं, क्योंकि ट्रेड हम वहीं लेंगे जहाँ पर हमारी ट्रेड जो 90 से 95% एक्यूरेसी हमारी वहाँ ठीक रहे, क्योंकि हम यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें देखते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस भी देखते हैं और विक्स का भी बहुत मेन रोल प्ले होता है। एक हॉरिजॉन्टल लाइन लगाकर हम यहाँ पर लेवल लगाने की कोशिश करेंगे। तो मार्केट जहाँ पर चल रही है उसके आसपास में हमको अच्छा मूवमेंट फाइंड करना है, चाहे वो डाउनवर्ड की साइड हो या फिर अपवर्ड की साइड हो। अब यहाँ पर मार्केट चल रही है तो मैंने इस मूवमेंट को देखा है, देख रहे हो आप, यहाँ से बहुत ही तेज गति से मार्केट ऊपर की साइड गई है। तो यहाँ पर मैंने लेवल लगाया है और हाँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मार्केट जो ऊपर गई है इस लेवल पर बायर्स का प्रेशर है, तो यहाँ पर मैंने एक अपवर्ड के लिए ट्रेड प्लेस कर दी है। इसके पीछे भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पर भी एक बड़ी कैंडल बनी हुई है ग्रीन, जिससे हमें पता लगता है कि यहाँ पर वॉल्यूम ज़्यादा है बायर्स का। तो यहाँ पर इस वजह से मैंने यहाँ पर अपवर्ड के लिए ट्रेड प्लेस करी है। ये चीज़ें उम्मीद कर रही हूँ आपको समझ में आ रही होंगी, काफ़ी बेसिक चीज़ें हैं एंड हो सकता है कई लोगों को ये चीज़ें नहीं लगेंगी, तो आप इनको एकदम सही से समझ लें एंड प्रैक्टिकली इसको एक बार अपने चार्ट पे यूज़ करके देखें तो आप हमेशा के लिए इस चीज़ को सीख सकते हैं। जब भी आप ट्रेडिंग करोगे तो आपके माइंड में ये चीज़ें आनी चाहिए। सबसे पहला स्टेप आपका ये होना चाहिए कि हमको सपोर्ट रेजिस्टेंस देखना है, हमको लेवल्स लगाने हैं। अब लेवल्स किस तरीके से लगाने हैं, अच्छा मूवमेंट फाइंड करना है, चाहे वो अपवर्ड के लिए हो या फिर डाउनवर्ड के लिए हो। ये ट्रेड भी हमारे यहाँ पर विन हो चुकी है। एंड जो नेक्स्ट स्टेप होता है हमारा, एक अच्छी ग्रीन कैंडल हो या फिर रेड कैंडल हो जिसमें हमको वॉल्यूम ज़्यादा दिखाई दे। ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती है कि आपकी ट्रेड यहाँ पर लॉस होगी या फिर विन होगी। और यहाँ पर अगर विक के हिसाब से आपको करनी है ट्रेड तो आप विक्स के हिसाब से भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लेवल है, यहाँ से मार्केट है वो नीचे की साइड आई है एंड काफ़ी नीचे की साइड आई है, तो यहाँ पर थोड़ा सा हमें यहाँ पेशेंस रखना होगा, उसके बाद हम ट्रेड लेंगे। देखिए यहाँ पर कितनी बड़ी रेड कैंडल बनी हुई है एंड इसके आसपास में अगर मार्केट होती तो हम इसको ब्रेकआउट कैंडल प्रेफर कर सकते थे, लेकिन ये थोड़ा ऊपर की साइड है। देखिए आप इस जहाँ पर मार्केट चल रही है उसके अगर पीछे का लेवल देखोगे तो यहाँ से मार्केट है वो काफ़ी अपवर्ड की साइड गई है, तो इस लेवल पर बायर्स का काफ़ी ज़्यादा प्रेशर है, तो यहाँ पर हम एक अपवर्ड के लिए ट्रेड प्लेस कर सकते हैं, जो कि मैंने यहाँ पर कर दी है। मैंने ट्रेड थोड़ा नीचे की साइड प्लेस की थी लेकिन ऊपर लग गई, खैर कोई नहीं, वहाँ तक जो मैंने लेवल लगाया है वहाँ तक मार्केट है वो अपवर्ड ही जानी है, तो जिस वजह से ये ट्रेड हमारी यहाँ पर विन होनी चाहिए। तो थोड़ा सा हम यहाँ वेट करेंगे, काफ़ी अच्छे मार्जिन से ये ट्रेड है हमारी विन हो रही है। एंड जैसे कि मैंने आपको बेसिक चीज़ें बताई हैं स्टेप बाय स्टेप कि आपको चार्ट खोलने के बाद क्या क्या चीज़ें देखनी है। सबसे पहले कोशिश करना सपोर्ट रेजिस्टेंस एंड उसके बाद एक अच्छी कैंडल एंड आप ब्रेकआउट कैंडल भी फाइंड कर सकते हैं एंड विक्स के हिसाब से ट्रेड कर सकते हैं। और यहाँ पर जो नेक्स्ट वीडियो होगी वो ट्रेंड लाइन के ऊपर मैं बनाऊंगी कि हम किस तरीके से एक ट्रेंड को फॉलो करते हुए भी यहाँ पर ट्रेड प्लेस कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है कि ट्रेंड अभी मार्केट में क्या चल रहा है। जैसे कि आपने सुना भी होगा, ट्रेंड इज़ योर फ्रेंड, तो वो सारी चीज़ें हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो ये ट्रेड हमारी यहाँ पर फाइनली विन हो चुकी है। तो यही था गाइस आज की इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। अगर कोई भी डाउट आपको रह गया है तो कमेंट बॉक्स में आप शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए।